हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel home entertainment पे। आज हम अपने वीडियो में आपको बताएँगे GrapesMilkShake बनाने के बारे में, यानी कि अंगूर का मिल्क शेक बनाने के बारे में आज हम आपको बताएँगे। हमारे जो अंगूर है उनकी जो मात्रा है वो 100 ग्राम है और हम आपको झटपट बना के दिखाएँगे अंगूर का शेक। सबसे पहले हमने अंगूर लिए हैं 100 ग्राम। अब चलिए बताते हैं इसे बनाना कैसे है। सबसे पहले इन्हें तोड़ लेंगे और अच्छे से धुल लेंगे। धुलने के बाद में एक मिक्सी के जार में डाल देंगे सारे अंगूर को एक साथ। सबसे पहले हमने मिक्सी के जार में अंगूर को डाल दिया है। अब इसमें हम एक हरी इलायची को डाल देंगे। इसके बाद में इसमें आधा ग्लास पानी डालेंगे और शक्कर डालेंगे। शक्कर दो चम्मच हमने ऐड की है इसमें। चलिए इसे ग्राइंड करके आपको दिखाते हैं। देखिए कितने अच्छे से ग्राइंड हो गया है। अब इसमें हम दूध को डाल देंगे। दूध की जो मात्रा है वो आधा ग्लास है और दूध जो हमारा एकदम ठंडा है। हमने 10 मिनट पहले ठंडे दूध को फ्रिज में डाल दिया था ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आए। तो जब भी आप बनाएं इसे तो फ्रिज जो दूध है उबला हुआ उसे फ्रिज में रख दें 10 मिनट के लिए, उसके बाद ही बनाएं। अब इसमें हम एक चम्मच फ्रेश मलाई ऐड कर रहे हैं और फिर से एक बार इसे उसी तरह से ग्राइंड करेंगे, लेकिन थोड़े कम समय के लिए। देखिए दोस्तों कितने अच्छे से ये ग्राइंड हो गया है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है और टेस्ट के साथ ये हेल्दी भी है। तो ट्राई ज़रूर करिएगा एक बार ये रेसिपी। देखिए दोस्तों तैयार है हमारा GrapesMilkShake, यानी कि अंगूर का मिल्क शेक। आप भी इस तरह से बनाकर खाइएगा। ये विटामिन सी से भरपूर होता है, इसके बहुत से फायदे हैं, तो ट्राई ज़रूर करिएगा एक बार ये हमारी रेसिपी। और अगर आपको हमारा वीडियो, हमारा तरीका पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much for watching my video. Bye bye.